हेलो फ्रेंड्स असलाम वालेकुम आज फिर मैंने सोचा कि आप सब यूट्यूब फैमिली से मैं अपनी डेली की रूटीन शियर कर सकूं तो यह हमने बस हलका फुलका सा नाश्ता बनाया है अंडे चाए रात और यह रात का सालन बच गया है हमने सोचा कि हम ये भी खा लेते हैं फर्माने इलाई ही है कि अल्ला ताला के शुकर गुजार बंदे बनो जो कुछ और जितना रिक्स और माल अल्ला ताला ने दिया है उस पर शुकर अदा करो अल्ला ताला का वादा है जो शुकर करता है उसक यह खाया हमने फिर रात के खाने की हम लोगों ने त आयारी स्टार्ट करी मैने बहुत मज़िदार से आलूHO लेंगन बनाए हैं और इसकी रासिप स्टा्ट करती हूं य मैं यमने लंबब वाले बैंगन लिए हैं एक no oh ये मिन्यक पावालू लिए हैं और इसको मैंने इस तरीके से क्यूपस में कर लिया है यह मैंने डेड़ पाओ के करीप्री मार्टर लिये हैं इसको भी मैं अभी छिलका उतार कर पील आफ कर लूँगी और बैंगन को भी मैं इसका जो छिलका है ये रिमूफ करकर पील आफ करूँगी और मैं ऐसे ही बैंगन बनाती हूँ क्योंकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और और मैं हमेशा लंबे वाले बेंगन लेती हूं छोटे वाले गोल वाले बेंगन नहीं लेती क्योंकि वह बहुत सारे कड़वे होते हैं और फिर मुझे उसको टेस्ट करकर के और चक चक कर उसको मुझे डालना पड़ता है क्योंकि अकर जरा सा भी कड़वाहट वाला कोई पी मैं एक चमश नमक डाल कर और इसको मैं भीगने के लिए रख दूँगी अगर मैं ऐसे ही रख देती बैंगन को तो यह काले हो जाते हैं बहुत जल्दी से यह काले होते हैं आलुओं में पानी शामिल करके और मैं इसमें भी नमक डाल कर और इसको रख दूँगी दोनों चीज करूँगी दुबारह नंका पानी ड्रेन करूँगी और फिर मैं अपने मसाले मिन को शामिल करूँगी जलिए रसीपी को बनाने स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने कड़ा हई रख दी है उसमें एक कप के करी बॉयल डाला है और उसको मैं गरम करके प्यास शाविल करूँगी इसके अंदर दो बड़ी मेने जो प्याज ली है वो सब में इसमें शामिल कर दूंगी और इसे हलका सा पिंक पिंक सा फ्राय करूंगी मैं और कड़ी पता जीरतों में लाजमी डालती ही हूं वो में जरूर इसमें एट करूंगी और आप लोग भी फ्रेंड्स ये आलू बनेगी मेरी ही टेक्निक से बनाईएगा आप जैसे मैंने बनाया है ना सारे बैंगन के छिलका पील आफ कर दीजिएगा यह मैं इसमें एक चम्मच जीरा डालूंगी और जीरे की खुश्बू तो मुझे बहुत पसंदे जीरा मुझे हर चीज में बहुत पसंदे कड़ी प और आप लोगों को यह व्लॉग मेरा अच्छा लगा था मैंने जो बनाया था पिछला वाला तो बहुत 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 शुक्रिया आप लोगों का कि आपने उसको इतना पसंद किया यह मैंने कड़ी पत्ता भी यहां पर शामिल कर दिया था अब मैं टिमाट्रों को कट लिए है इसको मिन बारे कड़िन रुंगीघ और मैंने पांसे चे अद प्रस के लिये हैं मैं हरी मर्च श्डाल रूंगी मैं कुटी हूई लाल मिर्थ और बारrah मिर्च यह एक चमच मेंने कुटी हूई लाल मिर्च लिए और यहां संद्रक की पेस्ट लिया है मैंने एक चम्मच है ये खाने का जो एक बड़ा वाला चम्मच होता है ना वो मैंने इसमें डाला है और कुछ ड्राय मसाले लिये हैं जिसमें मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ली है एक चम्मच हाफ टी स्पून के करीब मैंने पिसी हुई लाल मिर्च ली है मैंने एक चम्मच नमक लिए है हल्दी ली है मैंने हाफ टीजपून और आप लोगों को अगर जैसे जादा बैंगन बनाने हैं तो आप उस्हेसाब से अपनी कौंट्रीटी जादा कर सकते हैं मसालों की मैंने इतनी ही लिए क्यूंकि यह क्लों है इसारे मसाले में बिलकुल सही मिर्चे थी यह अच्छ चटपटा सब्लदा न बना है कि अब मैं टिमाटर शामिल कर सम중 धूंत को आप और इस मसाले को में इची तरीके से सब हुढ जो घरी मिर्टे में अभी नहीं डालूँगी मैं अधुमें जो आते हैं न सालन में वो कुछ अच्छे नहीं लगते यह देखिए मेरा मसाला विलकुल भून चुका है और बहुत अच्छा भूना है कि देख सकते हैं आप लोग कितना जबरदस आ रहा है अब मैंने जो आलू लिये हैं वो मैंने कट कर लिये हैं वो इसमें शामिल कर दूँगी मैं मसाले में और पांच मिंट के लिए मैं पांच मिंट के लिए मैं इसको पकने के लिए रख दूँगी मसाले मैं अच्छी तरीके से में कोट करूँगी मैं इसके साथ चामल बनाती हूँ और रोटी भी बनाती हूँ मैं लेकिन आज मैंने सिर्फ चामल बनाएं इसके साथ क्योंकि ये चामलों के साथ आप लोग खाईएगा ये बहुत मज़े के लगते हैं और ये देखिए आलू को मैंने 5 मट पका लिया है अब मैं इस टाइम इसमें बैंगन शामिल करूँगी जो मैंने कट करके रखे थे लेकिन पहले मैंने वाश कर लिया उसको उसका सारा पानी जो नमक वाला था वो मैंने ड्रेन कर लिया था और इसको अच्छी तरीके से मैंने वाश कर लिया ताकि इसमें कोई अगर नमक वगर वहांते हैं यह डेंटल जो है यह खाने में हमें बहुत अच्छे लगते हैं और आप लोग भी मेरी रैसेपी ट्राइए किजिए गा मुझे कमें रहा बताइए कहा है आपको कैसी लेगी यह मेरी रैसेपी और फ्रेंट्स देख सकते हैं आप लोग के आलू बैंगन बहुत अच्छे से पक चुके हैं मैं उसकी अच्छे से बुनाई करूंगी और उस वक्त मैं उसमें ड्राइ पाउडर मसाला शामिल करूंगी जो मैंने बनाया था साबु धनिया, सौंफ, जीरा और सब को मैंने ड्राइ रोस्ट करकर और खूट लिया है वह मसाला में इसमें शामिल करूंगी और वह मसाला हमें बहुत अच्छा लगता है आलू बैंगनों में यह जब मेरी शादी नहीं होई थी जब से मैं यह बनाती हूं यह मेरी अम्मी की साबु धनिया, सौंफ, जीरा इसकी बहुत अच्छी खुश्बू आती है और यह मैंने एक चमच भरके डाला है इसके अंदर और मैंने चिकन पाउडर इसमें डाला है आप लोग अगर डालना चाहें चिकन पाउडर तो डाल सकते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है इस में जरूर डालिएगा इसकी बहुत बहुत अच्छी इसकी खुश्बू आती है और यह हमारी डिश की फाइनल लोग है बहुत मज़दार साइया अलू बैंगन का सालन दयार है चामल बनाए है मैंने इसके साथ फिर हमने रात का खाना खाया और खाना खाने के बाद हम चोटे हैं अभी और यह मैंने दो की विडियो बनाई है यह देखें कितने प्यार है माशाला से वजदान और हाइम यह बहुत माशाला से प्यार हैं जंपिंग कर रहे हैं यह और मेरी बेटी साहबा तो जूले पर बैटने से ले गई थी वह जूले पर बैठी है और आशर बिजूले पर बैठें इस फार्क में हमें जाकर बहुत अच्छा लगा वहां पर कुछ स्टॉल्स भी लगे हुए हैं और ट्वाइस के जूलेरी के और जू भी बना हुआ है और बच्चे तो जू को देखकर बहुत इंजॉय कर रहे हैं बहुत मज़ा आया